जय हिंद दोस्तों, कैसे आप सभी? उम्मीद करता हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। दोस्तों मेरा नाम है मृत्युंजय कुमार सिंह। आइए दोस्तों, आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप अपने Bihar SI ki taiyari kaise kare। देखो दोस्तों, यूट्यूब पर ज्ञान देने वाले बहुत लोग हैं, जैसे कि मैं भी हूं एक, तो ज्ञान देने वाले बहुत लोग हैं, लेकिन उसको अपने लाइफ में दोस्तों इंप्लीमेंट बहुत कम लोगों ने किया है। लेकिन दोस्तों मैं जो यहाँ बताऊंगा वो मैंने खुद पे इम्प्लीमेंट किया है और दोस्तों उसके बदौलत मैंने हर जगह जहाँ भी मैंने एग्जाम दिया है वहाँ पर दोस्तों मैंने रिजल्ट दिया है। दोस्तों अभी तक का मेरा पर्पस सिर्फ और सिर्फ रिजल्ट देने का ही था, क्योंकि इस रिजल्ट के बदौलत मैं टीचिंग वाले लाइन में उतरना चाहता था, क्योंकि मुझे टीचिंग बहुत अच्छा लगता है। ठीक है, अब दोस्तों देखो, इसीलिए मैंने रिजल्ट दिया, इसीलिए मैंने पढ़ना शुरू किया था और दोस्तों इसी को इंप्लीमेंट करके आप देख सकते हैं दोस्तों आपके सामने ये रहा दोस्तों, अभी हाल ही में मेरा मेरिट बना है सी I S F में एच सी एम 2019, क्योंकि मेरे पापा ने कहा कोरोना के बाद कि देखो नौकरी तो एक चाहिए, गांव में लोग ये कहते हैं कि तुम्हारा बेटा कुछ कर ले, सरकारी नौकरी नहीं है मतलब आपको कुछ नहीं आता। इसलिए मैंने फाइनली डिसाइड किया कि इस बार एक जॉब लूंगा। और दोस्तों सी I S F में मेरा फाइनली मेरिट बन चुका है, आप चाहें तो उसको ऑफिशियल वेबसाइट पर लिस्ट में भी देख सकते थे C I S F H C M 2019 का। ठीक है ना दोस्तों, यहाँ मेरा मेरिट बन चुका है, आप देख सकते हैं। ठीक है, फाइनल दोस्तों इसमें अभी मुझे रीमेडिकल मिला है, पर एकदम क्लियर हो जाएगा, एकदम गारंटीड है। ठीक है, बाकी लक खराब रहा तो कुछ नहीं कह सकते। तो अब देखो दोस्तों, ये है दरोगा का एग्जाम Bihar SI, जो 2213 में मैंने दिया था। तो दोस्तों बाईस बारह सौ पचहत्तर तो मैं नहीं दे पाया किसी वजह से, लेकिन 2213 में दिया था। और दोस्तों आप देख सकते हैं उसमें आप मेरिट भी दोस्तों मेरा बना था, लेकिन दोस्तों मैं दौड़ में डिस्क्वालीफाई हो गया था। आप देख सकते हैं, आप यकीन करिए दोस्तों, मैं बिल्कुल एग्जाम खाली निकालने के इरादे से मैं पढ़ता था। उस समय तक दोस्तों मुझे ये समझ नहीं था, मेरिट और ये सब का सूझ उतना नहीं था। लेकिन दोस्तों फिर भी मैंने, आप देखिए Bihar SI का एग्जाम क्लियर किया और आप देख लीजिएगा मेरिट से ज्यादा नंबर है यहाँ पर, आप देख लीजिएगा। ठीक है, देखिए यहाँ पे दोस्तों मैं डिस्क्वालीफाई हो गया था रनिंग में। दोस्तों उसके पहले, उससे भी पहले आप ये देखिए, जैसे सबसे पहला मेरा एग्जाम जो मैंने पढ़ के दिया, जैसे कोरोना के टाइम पे एक भैया ने मुझे असल मायने में चैलेंज दे दिया। जैसे मैंने उन्हें कहा कि आप लोग से कैसे कोई एग्जाम नहीं निकलता है, तो उन्होंने कहा कि तारा से निकल जाए नू तो निकाल के दिखा दिया। तो उनसे चैलेंज के बदौलत दोस्तों मैंने पढ़ना शुरू किया, मैंने ईगो पे ले लिया। और आप देखेंगे कि मैंने first attempt Bihar S I, sorry B P S C सिर्फ महज यही ढाई से तीन महीने मैक्सिमम, ये बहुत ज्यादा मैं कह रहा हूँ, ढाई से तीन महीने में जम के पढ़ा, रात रात भर जाग के पढ़ा। और दोस्तों फर्स्ट अटेम्प्ट में मैंने 101 यहाँ पे 150 सवाल में से 101 सही किया। और दोस्तों मैं ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में था, आप देख सकते हैं ईडब्ल्यूएस में 103 पर फाइनल सिलेक्शन हो रखा है। ठीक है, और लेकिन दोस्तों मुझे 101 नंबर आया था और 2 नंबर से रिजल्ट रह गया। इसके बाद दोस्तों मैंने ना पढ़ना अब ऑलमोस्ट छोड़ ही दिया, मतलब मन नहीं करता था, पापा के काम में लग गया, बिजनेस में मैं आने, आने का सोचने लग गया था। उसके बाद देखो दोस्तों उसके बाद ये bihar SI का एग्जाम होता है और ये मैं दोस्तों एकदम फाइनली मतलब देखो आप यहाँ तक मैं पहुंच गया था, मेरे से रनिंग नहीं हो पाया, सात सेकंड से रनिंग में मैं छंट गया था। अब देखो दोस्तों उसके बाद मैं पढ़ाना शुरू कर दिया था, मैंने कोचिंग खोल दिया था, लोग जानते होंगे मेरे फ्रेंड्स। तो जब मैं दोस्तों ये एग्जाम देने गया था वो लोग भी जानते हैं कि सर कितना पढ़ते थे। देखो पढ़ाने के लिए ना दोस्तों एक पढ़ना अलग होता है और एग्जाम निकालने के लिए अलग होता है। इसमें आप देखेंगे तो इसमें बहुत कम नंबर है, आ, मतलब है देखो 119 नंबर है। फाइनली दोस्तों इसमें मेरा सिलेक्शन भी हुआ और मेंस मेरा बगल में ही था, जस्ट बगल में एक किलोमीटर की दूरी पर। लेकिन दोस्तों मुझे मैं एग्जाम नहीं देने गया, पापा ने मेरा कोचिंग वो बंद करा दिया, बोला सरकारी नौकरी नहीं तो कुछ नहीं, ठीक है। इसीलिए फाइनली दोस्तों मैंने पढ़ना शुरू किया और यहाँ पर मेरा मेरिट बना। मानता हूँ मनपसंद का जॉब नहीं है, लेकिन फिलहाल के लिए इतना काफी है। उसके बाद मैं आराम से बीपीएससी की तैयारी करूंगा। अब दोस्तों आते हैं कि आपके अब ज्ञान दूंगा तो आप लोगों को शायद यकीन हो और आप शायद फॉलो करें, ठीक है। ऐसा एग्जाम की दोस्तों तैयारी कैसे करें। दोस्तों वहां जाने के पहले मैं आप लोगों को यह बताना चाहता हूं कि देखो आपका जो एग्जाम है, देखो इसके बारे में सब लोग जानते हैं कितना हाइट चाहिए। लड़कियों के लिए 155 सेंटीमीटर चाहिए, लड़कों के लिए जो है एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर चाहिए, ठीक है। एस सी एस टी में रहे तो 160 सेंटीमीटर से भी काम चल जाता है। देखो दोस्तों ये सब आपको पता रहता है पहले से ही, ऐसे मैं बता दूंगा आप लोगों को। लेकिन दोस्तों bihar SI का जो एग्जाम है वो दो चरण में होता है, आप जानते हैं, तीन चरण कह सकते हैं। पहला दोस्तों आप जानते हैं कि प्रीलिमिनरी यानी कि प्री, फिर दोस्तों होता है मेंस, और तब जाकर के दोस्तों आपका फाइनली होता है पीईटी, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट, इसमें आपको रनिंग करना होता है। क्लियर है? तो दोस्तों आप सभी यहां पर देख सकते हैं कि इसमें आपका जो पीईटी है उसको दोस्तों हम लोग तीन कैटेगरी में बांटते हैं। मेनली तीन चीज होता है फिजिकल में। पहला देखो प्री मेंस के बारे में मैं अभी बताऊंगा, लेकिन दोस्तों आप जान जाना दौड़ में सिर्फ तीन तीन चीज में बांटते हैं मेनली। देखो तीन नहीं चार। सबसे पहला दोस्तों है आपका, जब आप जाएंगे तो आपसे रनिंग करा लेते हैं, ठीक है। पैर में चिप वगैरह लगा के मुझे दौड़ाया गया था और मैं फेल होकर इधर आ गया, तो मुझे आगे का एक्सपीरियंस भी नहीं पता, ठीक है, क्योंकि उसके बाद देखने भी नहीं देते हैं कि उधर क्या हो रहा है, भागो यहाँ से। तो दौड़ निकाल लीजिए, तो उसके बाद आपको जाकर के हाई जंप कराते हैं, लॉन्ग जंप करा, कराते हैं, गोला फेंकाते हैं, ठीक है। और दोस्तों तीन बार ही जनरली चांस मिलता है, लेकिन इस बार मैंने सुना है कि अट्ठारह अठारह छत्तीस छत्तीस बार मौका दिया गया था लड़कों को पास करने के लिए, तो इस बार के लिए बाईस सौ तेरह वाले में, जिसमें मैं डिस्क्वालीफाई हो गया था। तो दोस्तों वो होता है फिजिकल की बात। लड़कियों के लिए कम से कम वजन 48 किलो होना ही चाहिए, ये जान जाइए, लड़कों में कम वजन का कोई प्रावधान नहीं है। अब देखो दोस्तों ये सब आप सभी जानते हैं, ये सब बताने की जरूरत नहीं। अब दोस्तों सवाल ये है, ये सब तो आपको कोई भी कहीं भी बता देगा, लेकिन दोस्तों है ना, मैं आप लोगों को देखो क्या बताना चाहता हूं। आप देखो प्री और मेंस दोस्तों दो चरणों में होता है। मैं पहले प्री की बात करता हूं। अभी हाल ही में 1275 लेटेस्ट डेटा लेते हैं, 1275 का एग्जाम अभी हाल ही में कंडक्ट हुआ 17 दिसंबर को दो पालियों में। तो दोस्तों देखो इस जो है इसमें देखो दो पालियों में हुआ है। देखो पहला है आपका प्री और उसके बाद मेंस अभी होना इसका बाकी है। तो प्री जो है वो दो शिफ्ट में हो चुका है, ठीक है ना। और कहाँ कहाँ से लूसेंट में क्वेश्चन आए, मैंने एक वीडियो डाल दिया है, आप जब वीडियो खत्म होगा उसके बाद देखिएगा तो आप प्ले कर सकते हैं। दोनों शिफ्ट का मैंने वीडियो बना दिया है। अब देखो दोस्तों, ये जो है ये आपके सेकंड शिफ्ट का एनालिसिस है, सत्रह दिसंबर के सेकंड शिफ्ट का एनालिसिस है और लगभग यही अनुपात जो है सवाल का पूछने का ये आपके फर्स्ट शिफ्ट में भी रहा है। दोनों में लगभग सेम क्वेश्चन दोस्तों आता है, ठीक है। एक हार्ड रहेगा तो दूसरे में भी कुछ ना कुछ हार्ड रहेगा, लगभग दोनों बराबर ही रहता है, एक आध सवाल उन्नीस बीस होता है। अब देखो दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये सब ऐसे क्वेश्चन है जो आपके g.k में नहीं आएंगे। Math, reasoning, Hindi, current affairs और बिहार और इंग्लिश, क्लियर है। तो दोस्तों ये आपके g.k वाले सेक्शन में नहीं आते हैं। और दोस्तों इनकी संख्या चौदह चार, चौदह चार अठारह दो बीस, और दोस्तों ये लगभग अट्ठाईस ऐसे क्वेश्चन है जिनकी संख्या मतलब जो अट्ठाईस है, और दोस्तों यह आपके g.k में नहीं आते हैं, इनका संख्या जो ये जो है ये g.k में कंक्लूड नहीं किए जाते हैं। तो आप कोई भी किताब खरीदेंगे उसमें ये नहीं मिलेगा, इसको अलग से करना पड़ेगा। देखो दोस्तों प्री और मेंस जो है ना वो दोनों का दोनों सौ क्वेश्चन के लिए होता है, एक क्वेश्चन दो नंबर का, यानी कुल मिलाकर के दो सौ नंबर का, क्लियर है। अब देखो दोस्तों एक गलती करते हैं तो जीरो पॉइंट दो नंबर आपका लगभग जो है वो कट जाता है। हर एक गलती पर आपका जीरो पॉइंट दो नंबर कट जाएगा। तो आप जितना भी सौ का सौ बना करके आइए, एक भी छोड़ के मत आइएगा, छोड़ के आइएगा आप ऐसे ही सिलेक्शन से दूर हो जाइएगा। मुझसे पूछोगे कि प्री और मेंस में कौन सा हार्ड होता है, मैं दोस्तों प्री को हार्ड मानता हूं, मेंस तो कुछ भी नहीं है। आपका मैथ रीजनिंग अच्छा है मेंस हो जाएगा, करंट अफेयर्स अच्छा है आपका प्री हो जाएगा। अभी तक का ट्रेंड यही था दोस्तों, लेकिन इस बार से कुछ बदलाव देखने को मिला है। जी हाँ, पहले दोस्तों बिहार का जो सवाल है वो मैं मुश्किल से एक रहता था, ठीक है, हिंदी और इंग्लिश दोस्तों नहीं रहता था, ठीक है। और दोस्तों इसको जो है ना, इसको जोड़ दिया जाता था, हिंदी इंग्लिश और बिहार ये सब सवाल जो है ना ये करंट अफेयर्स में आता था। करंट लगभग बीस गो सवाल आता था, इसका औसत कम कर दिया गया, इसका अनुपात कम कर दिया गया। अब उसकी जगह पे हिंदी और इंग्लिश को भी दोस्तों डाल दिया जा रहा है, ये प्री का है। बाकी दोस्तों मेंस जो होता है वो अपने आप में दो चरणों में होता है। पहला जब आप जाएंगे तो आपको हिंदी का टेस्ट होगा, सौ सवाल दो सौ नंबर का, हर एक गलती पर जीरो पॉइंट दो नंबर को काटा जाएगा, सेम प्रोसेस होता है। लेकिन दोस्तों उसमें महज बहुत ही आसान सवाल आता है। मेरे टाइम तो दोस्तों खाली पैसेज दिया गया था, बाईस सौ तेरह का जो हिंदी का पेपर था वो कुछ लेवल का भी था, लेकिन इस बार कुछ ज्यादा ही इजी था, ठीक है। अब देखो दोस्तों बहुत इजी आता है, आप यही मान के चलिए। तो हिंदी क्वालिफाई करना जरूरी है, अदरवाइज आपका जो है g.k का पेपर चेक नहीं होगा। बस इतना जान जाओ कि लगभग दोस्तों आप मान लो कि अस्सी नंबर जो है ये g.k से आता है प्री में, और अस्सी नंबर लगभग आप मान लो वो g.k से ही आता है मेंस में। यहां बीस गो मान लो दोस्तों मैथ और रीजनिंग।
और दोस्तों यहाँ पर 20 गो मान लो करंट अफेयर्स। क्लियर है, खत्म है, बस यही है दोस्तों सिलेबस। अब देखो इसमें आप देखेंगे तो आपको दोस्तों इसमें सबसे ज्यादा संख्या पता है किसका दिखेगा, सबसे ज्यादा सवाल दोस्तों साइंस से आता है। और आप यकीन करिए यदि आपने साइंस को अच्छा कर लिया ना दोस्तों, आप बहुत सारे लड़कों से आगे हो जाएंगे। आपको मैं बताता हूं कैसे। आप देख लो दोस्तों, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी मिलाकर के आठ, सात, पंद्रह और छह मिलाकर के दोस्तों इक्कीस है। अकेले साइंस से इक्कीस गो सवाल आया है। आप देख सकते हैं दोस्तों, देखो कितना मस्त है, आप इसको कर लो, ये सबसे बड़ा सेक्शन है दोस्तों। दूसरा मैं मुझसे पूछोगे तो वो सेक्शन है दोस्तों करंट अफेयर्स। क्या है दोस्तों? करंट अफेयर्स। हालांकि कई बार दोस्तों आपको करंट अफेयर्स बड़ा भी कर सकता है, ये अनुपात आगे पीछे होता रहता है, ये फिक्स नहीं होता है, ठीक है। लेकिन दोस्तों साइंस का हमेशा औसत ज्यादा रहता है। अब देखो दोस्तों उसके बाद अब सवाल ये है कि हम लोग थोड़ा रणनीति देखेंगे, मेरा क्या रणनीति था, तो दोस्तों आइए उसको देख लेते हैं। देखो सबसे पहले तो दोस्तों मैं प्री निकालने की बात बताऊंगा, उसके बाद मैं देखो मैंने दोस्तों ये जो बैच निकाला था जिसके चलते मैंने एग्जाम बीपीएससी का छोड़ा है, ठीक है, मेंस। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये वाला डिस्काउंट कूपन ये करिएगा यूज, यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आप चाहें तो 151 डिस्काउंट उसमें मिल जाएगा। जैसे ही ये वाला डालेंगे साढ़े तीन सौ का बैच होगा, एक सौ निन्यानवे में आपको वो बैच मिल जाएगा, एप्लीकेशन पे ले सकते हैं। रिकॉर्डेड बैच है, पूरा फुल बैच है, ठीक है, पूरा फुल बैच है, आपको मजा आ जाएगा, देख लीजिएगा, बहुत अच्छे से सब बताया गया। और ये ऐसे लोगों के लिए है जिन्होंने कभी कहीं भी क्लास नहीं किया है, यदि किया भी है, जिस जो संतुष्ट नहीं अपने क्लास से, वो यहाँ पर चाहे तो एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है दोस्तों। अब देखो दोस्तों मेरा क्या स्ट्रेटेजी है मैं बता दूं। देखो सबसे बड़ा सेक्शन दोस्तों मैं साइंस को मानता हूं, ठीक है। साइंस में ऑलमोस्ट ऑन एन एवरेज दोस्तों 22 सवाल, 25 कहिए, 25 आता था, लेकिन अभी 22 मान के 20 ही मानिए ना, तो दोस्तों ये 22 सवाल है। आप जानते हैं ये तीन सेक्शन में बटा है। देखो दोस्तों वीडियो लंबी होगी पर मैं आपको बहुत अच्छे से समझा दूंगा। देखो दोस्तों फिजिक्स हो गया, केमिस्ट्री हो गया और दोस्तों बायोलॉजी हो गया। देखो दोस्तों पहले जो क्वेश्चन आता था ना बिहार में, देखो बिहार पुलिस का एग्जाम शुरू से एनसीईआरटी से ही सवाल देता है और बहुत ही स्टैंडर्ड पेपर बनाता है। आप यकीन करिए कि बिहार दरोगा से ज्यादा स्टैंडर्ड पेपर बिहार पुलिस का होता है। पर यह एकदम गलत है कि जो लड़का कहे कि बिहार दरोगा निकालने वाला लड़का को कोई कहता है कि बिहार पुलिस के निकाल के दिखावो तब मानी, ऐसा नहीं है, निकाल लेगा, क्योंकि वो जो बिहार दरोगा निकाल रहा है वो भी निकाल सकता है। लेकिन दोस्तों सवाल ये है कि आप भी जानते हैं बिहार पुलिस में धांधली बहुत होता है, ऐसा मैंने सुना है लोगों के मुंह से। फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, बायोलॉजी है। दोस्तों सबसे बड़ा सेक्शन आप यही देखेंगे लगभग सबका बराबर ही आता है दोस्तों। देखो फिजिक्स दोस्तों जानते हैं, आप जानते हैं नाइन और टेन, नाइन और टेन का दोस्तों किताब सुन लीजिए एनसीईआरटी का। क्या दोस्तों एनसीईआरटी का जो नाइन और टेन का किताब होता है ना दोस्तों, मुझको लगता है कि ये आप लोगों को अब पढ़ लेना चाहिए, क्योंकि मैं एक वीडियो अभी बना के डालूंगा जिसमें इकोनॉमिक्स और साइंस। दोस्तों इस बार देखो ना इकोनॉमिक्स भी दोस्तों बढ़िया पूछा है। देखो ये देखो, ये देखो दोस्तों इकोनॉमिक्स कितना पूछा है, दस गो सवाल दिया है इकोनॉमिक्स से, देखो कितना ज्यादा दिया है। और आप यकीन करिए इकोनॉमिक्स में दस गो में से एक सवाल को छोड़ दिया जाए ना, तो जो नौ गो सवाल है आपका, जो नौ गो सवाल है वो पूरा का पूरा एनसीईआरटी के नाइन और टेन से दिया हुआ है। आप इस बात को मान लीजिए, मैं वो भी भाई, अ, मतलब प्रूफ दे दूंगा।
दोनों शिफ्ट में लगभग यही इकोनॉमिक्स का अनुपात है, आठ और दस का समथिंग। और दोस्तों उसमें देखेंगे तो वो सब का सब एनसीईआरटी से दे दिया है। तो सुन लीजिए दोस्तों, आपको एनसीईआरटी सबका नहीं पढ़ना है, एनसीईआरटी आपको नाइन और टेन का पढ़ना है। दोस्तों ये पढ़ लेंगे तो आपको घाटा नहीं देगा, हमेशा फायदे में ही रहेंगे। अब सवाल है कि सर यदि इसको पढ़ लेंगे तो लूसेंट नहीं पढ़ना पड़ेगा क्या? बिल्कुल आपको पढ़ना ही पड़ेगा, क्योंकि लूसेंट ही दोस्तों ब्रह्मास्त्र है, इस बात को जान जाइए। लूसेंट पढ़ के खाली आप पूरा सवाल नहीं बना सकते और बिना लूसेंट के भी आप पूरा सवाल नहीं बना सकते, यह सच्चाई है, यह बात को जान जाइए। आपको लूसेंट पढ़ना ही पड़ेगा, साथ में लूसेंट लेना ही पड़ेगा, दूसरा कोई रास्ता नहीं है। क्लियर है? अब देखो दोस्तों, नाइन और टेन का एनसीईआरटी साइंस का आप यदि पढ़ लेते हैं तो आप यकीन करिए फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी, और सुनिए पढ़ने का तरीका होता है, जैसे इसमें रिएक्शन भी होगा, आपको रिएक्शन भी रटना पड़ेगा और समझ के, जैसे आपको जो समझ में नहीं आ रहा है एनसीईआरटी उसको ऑनलाइन सर्च कर लीजिए, सर्च कर लीजिए, देख लीजिए, ठीक है, तो उसको सर्च करके देख लीजिए उस चैप्टर को, कोई ना कोई पढ़ाया ही होगा। तो दोस्तों इन तीनों को आप वहां से कंप्लीट कर लीजिएगा। बाकी दोस्तों रह गया पर्यावरण, इन्वायरमेंट भी यहीं पर दोस्तों मैं लिख दे रहा हूं, वो आपका लूसेंट में बहुत अच्छे से दिया हुआ है, आप वहां से क्लियर कर सकते हैं। तो दोस्तों साइंस से आपको लगभग बीस गो सवाल दोस्तों देखने को मिलता है प्री में भी, और दोस्तों ऑलमोस्ट आपको पंद्रह से सत्रह सवाल ये आपको देखने को मिलेगा, लगभग बीस के आसपास ही रहता है, और वो दोस्तों मेंस में भी। तो साइंस बहुत ही बढ़िया सेक्शन है और बहुत ही इंपॉर्टेंट। देखो दोस्तों इसके बाद मैं ना करंट अफेयर्स को बहुत इंपॉर्टेंट मानता हूं, ठीक है, उसके बाद मैं करंट अफेयर्स को इंपॉर्टेंट मानता हूं, लेकिन दोस्तों फिर भी मैं हिस्ट्री के लिए बता देता हूं। देखो दोस्तों हिस्ट्री को चार सेक्शन में बांटते हैं, जो मैं दोस्तों सबसे पहले बता देता हूं। देखो वर्ल्ड हिस्ट्री, देखो दोस्तों वर्ल्ड हिस्ट्री जो है ये आपको लूसेंट में भी मिल जाएगा, लेकिन उतना बेहतर नहीं दिया हुआ है। आप यदि और बेहतर देखो, इससे तीन या चार सवाल जो है ना लगभग सवाल आता है आपका, हमेशा रहता है, प्री में भी रहेगा, मेंस में भी रहेगा, जरूर रहता है डेफिनेटली। तो दोस्तों आप लूसेंट कर लो, या दोस्तों इसका सबसे बढ़िया स्रोत मैं बताऊं, आप देखिएगा S C E R T का किताब आता है bihar board का, नाइन्थ और टेंथ क्लास का हिस्ट्री का किताब। आपको दोस्तों मुझे लगता है ये वाला पढ़ना चाहिए, ठीक है। क्या राज्य का किताब जो अपना एनसीईआरटी में अलग है कंटेंट, और आपका जो राज्य का किताब उसमें अलग कंटेंट है। तो दोस्तों वर्ल्ड हिस्ट्री के लिए कर लीजिए। लेकिन दोस्तों मुझसे पूछेंगे तो मैं कहूंगा लूसेंट पढ़ लो, चार गो बनाने का जरूरत नहीं है, दो गो रहेगा, एक गो भी बना लो, काम बन जाएगा, एक तुक्का लगा देना। तो वर्ल्ड हिस्ट्री मैं रिकमेंड करूंगा, नहीं पढ़िए, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो दोस्तों एंशियंट हिस्ट्री, ठीक है, एंशियंट हिस्ट्री देखो दोस्तों ये हो गया आपका मॉडर्न, और ये हो गया दोस्तों मेडिएवल, ठीक है।
देखो दोस्तों, एंशिएंट हो, मॉडर्न हो या मेडिएवल हो, देखो इन तीनों को अभी का ऐसा ट्रेंड देखा जा रहा है कि दोस्तों इसके लिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा जिस किताब को आप उसको ले लीजिएगा, दृष्टि का किताब दोस्तों आप ले लीजिएगा। अब सुनो, दृष्टि से सब चैप्टर नहीं पढ़ना, ऐसे कोशिश कीजिएगा दृष्टि ले रहे हैं तो दृष्टि से ही तीनों पढ़ लीजिए। लेकिन दोस्तों आप याद रखिएगा कि दृष्टि से आप चाहें तो मेडिएवल को नहीं पढ़ करके और इसकी जगह दृष्टि का क्विक बुक आता है, Q E Y C K B double O K, जितने बड़े बड़े कोचिंग है यहाँ पे सब इसका कॉपी करते हैं, ये सच्चाई है, आपको मैं बता दे रहा हूँ, सुन लीजिए, ठीक है। मैं दोस्तों हमेशा कभी भी नोट्स पे भरोसा नहीं किया हूं, मैंने हमेशा किताब पे भरोसा किया है, क्योंकि किताब से ही बनता है नोट्स, ठीक है। और दोस्तों घटना चक्र के चक्कर में मत पड़िएगा, चिंता मत करें, मैं बता रहा हूं। देखो दोस्तों यहाँ पे तो दृष्टि का क्विक बुक आता है, आप चाहें तो ये प्राचीन भारत का, मॉडर्न का, और दोस्तों ये रहा मेडिएवल का, ठीक है ना, ये है दोस्तों। बाकी आप चाहे तो रुक्मिणी प्रकाशन का एक एनसीईआरटी सीरीज आया है, उसमें इतिहास का सबका अलग अलग आया, तो उसका भी इतिहास ठीक दिया हुआ है, ठीक है। तो वो कहने का एनसीईआरटी है, लेकिन बनाया इन्हीं सभी किताब से बहुत अच्छे से दिया होगा, बहुत सीरीज में दिया गया है, बाकी आपकी मर्जी है। तो दृष्टि का क्विक बुक जो है वो मैं रिकमेंड करूंगा। मध्यकालीन भारत एकदम लूसेंट से ही पढ़िएगा, सुन लीजिए मैं आपको बोल दे रहा हूँ, ये एकदम लूसेंट से ही पढ़िएगा, आपको इससे ज्यादा का जरूरत ही नहीं है, दो तीन गो सवाल मैक्सिमम रहता है। ये दोस्तों यहाँ से बहुत सवाल रहता है, तो इसमें भी लूसेंट तो आपको पढ़ना ही पड़ेगा यार, कुछ भी कर लीजिए आपको लूसेंट पढ़ना ही है, सबका लूसेंट पढ़ना है। लेकिन दोस्तों क्या ना, इसको पढ़ लीजिएगा ना, इसको पढ़ने के बाद लूसेंट पढ़िएगा ना, आपको पटाख से याद हो जाएगा। लूसेंट में बहुत कम जगह में बहुत सारा कंटेंट दिया हुआ, गागर में सागर कहते हैं इसको, ठीक है। और दोस्तों एंशिएंट हिस्ट्री भी आप पूरा लूसेंट से कर लीजिएगा, ये पूरा लूसेंट से कर लीजिएगा, ठीक है। कोशिश कीजिए कि इससे कर ले, इससे कर लिए तो बेस्ट है। लेकिन अब जो ट्रेंड हिस्ट्री का आ गया है आपके यहाँ पे, अभी जैसा चल रहा है, एकदम ऊपर ऊपर का सवाल दे रहा है, बहुत ही आसान सवाल दे रहा है, और मुझे लगता है कि खाली लूसेंट से आपका काम यहाँ पर हो जाएगा। नहीं तो थोड़ा ज्यादा मेहनत करना चाहते ये ले लीजिए। लोग स्पेक्ट्रम बोलेंगे आपको, मैं स्पेक्ट्रम आपको रिकमेंड नहीं करूंगा, स्पेक्ट्रम खाली मॉडर्न हिस्ट्री का इतना मोटा है, ठीक है, बिल्कुल भी नहीं। एस के पांडे मैंने खुद पढ़ा है, लेकिन दोस्तों वो आपके एग्जाम के लायक नहीं है। एस के पांडे का खाली मॉडर्न इतना, मेडाइवल इतना मोटा है, ठीक है, कोई जरूरत नहीं है। आराम से आप इस किताब को लीजिए, एकदम विपिन क्या एक विपिन मतलब ऐसा ही कुछ करके, विपिन चंद्रा, सॉरी विपिन चंद्रा जी का किताब होगा, आपको लोग कहेंगे दोस्तों वो आपके एग्जाम के लिए लाभदायक नहीं है, ठीक है, लोग को कहने दीजिए। देखो दोस्तों ज्योग्राफी एकदम आंख बंद करके दोस्तों यहाँ पर आपको याद रखिएगा एनसीईआरटी से ही सवाल आता है, ठीक है, एकदम बढ़िया दोस्तों यहीं से काम बन जाएगा आपका। लेकिन अब एनसीईआरटी सिक्स टू ट्वेल्व का कहाँ से करिएगा, तो दोस्तों इसका भी सबसे बढ़िया एक सॉल्यूशन है, मैंने देखा है मार्केट में बहुत सारे किताब है दोस्तों। तो यहाँ पे देखो क्विक बुक है, और इसमें दोस्तों मैं आपको रिकमेंड करता हूँ दृष्टि का क्विक बुक है, उसका भूगोल का आता है। इसमें भी दो सेक्शन है, वर्ल्ड ज्योग्राफी और दोस्तों इंडियन ज्योग्राफी।
हालांकि दोस्तों इस बार वर्ल्ड ज्योग्राफी का जो है रेशियो कम था, लेकिन पिछली बार या बिहार पुलिस में दोस्तों इसका संख्या बहुत ज्यादा था, इसका संख्या ही बहुत कम था, ठीक है। लेकिन दोस्तों इस बार वर्ल्ड ज्योग्राफी सिर्फ एक ही है और लगभग ग्यारह गो सवाल है आपका इंडियन ज्योग्राफी से है। तो दोस्तों दृष्टि का क्विक बुक आता है, मैं इसको रिकमेंड करता हूं। अदरवाइज आप चाहें तो पतला किताब चाहते हैं तो रुक्मिणी प्रकाशन का है, एनसीईआरटी सीरीज है, ठीक है ना, आप चाहे तो उसको भी ले सकते हैं, पतला सा किताब है और सस्ते में मिल जाएगा आपको और बढ़िया भी है। तो दोस्तों ये रहा यहाँ पे दृष्टि का क्विक बुक, ये पूरा आपको एनसीईआरटी से बनाया हुआ बहुत अच्छे से। लेकिन दोस्तों ये दृष्टि का क्विक बुक है, मैं आपको रिकमेंड करूंगा ये वाला पर्सनली, आप यदि पढ़ सकते हैं। ये बहुत मोटा है, ये पतला किताब है, ये गागर में सागर है और ये मोटा है, बहुत ज्यादा है, लेकिन आपको समझाया हुआ अच्छे से इसमें है। मोटा है तो क्या, लेकिन आपको बहुत मजा आएगा इसको पढ़ करके, है ना। और दोस्तों उसके बाद ये सब पढ़ने के बाद आपको लूसेंट जरूर रटना है, ये बात याद रखिएगा, अच्छे विद्यार्थी का काम ही यही है, इसको पूरा कर लो फिर लूसेंट जरूर देख लो। अरे थोड़ा मोड़ा एक्स्ट्रा फैक्ट मिलता है यहाँ पे, ठीक है ना। लूसेंट तो आपको करना ही करना है। बाकी देखिए मैं फिर से एक बार बता दूं, देखो Bihar SI का फुल बैच है और एप्लीकेशन आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ से कर लीजिए, या आप जा करके प्ले स्टोर पे सर्च करेंगे bright publication, आपको मिल जाएगा आराम से, और उसमें जा करके आप परचेज कर लीजिएगा। Bihar SI पेड बैच में ये वाला कूपन लगाइएगा, सीधा एक सौ निन्यानवे में वो बैच हो जाएगा। देखो बहुत अच्छा बैच है, उसमें लगभग आपके सारे सब्जेक्ट उसमें कवर किए हुए हैं, ठीक है ना, सारे सब्जेक्ट उसमें है, ठीक है ना। और यदि आपको समझ में नहीं आया कैसे करना है तो आप <clears throat> आ, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, टेलीग्राम में आप मुझे मैसेज कर लीजिएगा। ये हो गया दोस्तों। अब देखो उसके बाद ये रहा दोस्तों पॉलिटी। देखो पॉलिटी को बहुत लोग नजरअंदाज करते हैं आजकल दोस्तों, इसका रेशियो कम कर दिया गया था, बीपीएससी में भी कम हो गया था। लेकिन दोस्तों देखो ये ऐसा सेक्शन है जो हर बार आता है, ठीक है, और मुझे लगता है कि यहीं से सवाल सबसे ज्यादा बनना चाहिए, लोगों को भाई संविधान का पता होना चाहिए, ठीक है। और मुझे तो लगता है दोस्तों सीआरपीसी को भी इसमें ऐड करना चाहिए बिहार सॉरी यूपी पुलिस की तरह, ठीक है ना। अब देखो दोस्तों यहाँ पे कि जो यहाँ पे पॉलिटी है, यहां से लगभग आपको बारह प्रश्न इसमें देखने को मिलेंगे लगभग। और दोस्तों ये सवाल हमेशा इतना आता है और आप यकीन करिए आप बारह में बारह उठा सकते हैं। जानते हैं कहां से? देखो दोस्तों फिर से मैं यहाँ पे रिकमेंड करूंगा आपको दृष्टि का ही किताब, दृष्टि का क्विक बुक आता है पॉलिटी का, ठीक ना, बहुत ही अच्छा है, इसीलिए दोस्तों मैं रिकमेंड कर रहा हूं, उनको पैसा नहीं मिला यहाँ से, ठीक है ना। तो आप चाहें तो दोस्तों यहाँ से कर सकते हैं। अब इसके लिए एनसीईआरटी पढ़ने की जरूरत नहीं है, लेकिन दोस्तों यहीं पर बता दे रहा हूं, मैं भूल जाऊंगा नहीं तो, इकोनॉमिक्स के लिए दोस्तों आपको एनसीईआरटी पढ़ ही लेना चाहिए। एनसीईआरटी आपको नाइन और टेन का पढ़ लेना चाहिए, प्लस में लूसेंट, प्लस में लूसेंट ये आपको कर लेना चाहिए। बाकी आप चाहते हैं कि मैं सबका अलग अलग वीडियो बना दूं तो मैं बिल्कुल बना दूंगा, लेकिन उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, दोस्तों को शेयर करिए, सपोर्ट कीजिए, तब तो मजा आएगा। तो दोस्तों को जरूर बताइए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए पहली बार आए हैं तो।
हमको बहुत कुछ मिल जाएगा, आपको भले मिले चाहे ना मिले। तो दोस्तों ये हो गया इकोनॉमिक्स का मैंने बता दिया। देखो दोस्तों ये रहा पॉलिटी का। तो पॉलिटी के लिए क्विक बुक है दोस्तों दृष्टि का, आपको ये पढ़ना चाहिए। देखो एकदम basic से आपको समझ में आएगा। आप सेल्फ स्टडी करना चाहते हैं तो इस पे जाइए, बाकी रटना खाली चाहते हैं, एग्जाम में चाहते हैं नंबर ही कैसे भी उठा लूं मैं, तो आप लूसेंट से भी काम चला सकते हैं। लेकिन जब पढ़ ही रहे, मेहनत कर ही रहे, जब नया नया शुरू कर ही रहे, तो आप दृष्टि से पढ़िए, बहुत मजा आएगा, ठीक है। और दोस्तों बाकी मैंने आप लोगों को बता दिया, मतलब कुल मिला के बात यह है कि आपको एनसीईआरटी किसका पढ़ना है, आपको साइंस का पढ़ना है, वो भी किसका, नाइन और टेन का, इलेवन ट्वेल्व मत पढ़ने लगना रहे, ठीक है। अब देखो दोस्तों साइंस हो गया, इसके बाद किसका पढ़ना है, इकोनॉमिक्स का। दोस्तों ये बहुत आसानी से आप चाहें तो दो दिन में खत्म कर सकते हैं, दो दिन के अंदर खत्म कर सकते हैं, नाइन और टेन का खत्म कर दीजिए, क्योंकि इस बार सवाल देखने को मिलेगा, मैं वीडियो बना के दूंगा। पॉलिटी के लिए दोस्तों क्या करेंगे, क्विक बुक। हिस्ट्री के लिए दोस्तों क्या करेंगे, दृष्टि का ही क्विक बुक, ठीक है। और ज्योग्राफी के लिए दोस्तों क्या करेंगे, सब एनसीईआरटी पढ़ने से अच्छा है दृष्टि का ही क्विक बुक पढ़ लीजिए। तो दोस्तों ये हो गया आप लोगों का, मैंने बता दिया लगभग सारा सब्जेक्ट, और इकोनॉमिक्स के लिए तो मैंने बता दिया। अभी भी दोस्तों बच रहा है, जानते हैं कौन सा, तो दोस्तों बिहार। आप यदि दोस्तों उस बैच को लेंगे ना, आप उस बैच को लेंगे, देखो ज्यादा नहीं है, 199 ही है उसका, उसके लिए आपको एक डिस्काउंट वन कैपिटल लेटर में DISCOUNT151 ही दोस्तों आपको करना है। आप यकीन करिए यदि ले लेंगे तो देखो ये दो सौ रुपया जानते हो बैच तो आपको मिल ही जाएगा, प्लस में जानते हैं आपको क्या मिलेगा, मेरा गाइडेंस आपको मिलेगा, ठीक ना। और आप यकीन करिए कि बहुत सारे लड़के इसका लाभ उठा रहे हैं, ठीक ना। अब देखो दोस्तों ये मिलेगा, और ज़्यादा भगवान ने साथ दिया तो, तो मैं चला जाऊंगा ट्रेनिंग सेंटर, लेकिन दोस्तों वो रिकॉर्डेड बैच है, I repeat कि वो रिकॉर्डेड है और आपके बहुत काम आएगा, आपको हेल्प करेगा, ठीक है ना। चैप्टर आप देख लीजिएगा, जो भी समझ में नहीं आएगा देख लीजिएगा। इसको ले लेंगे ना तो दोस्तों आपको इस, इसके साथ मैं पीडीएफ दूंगा। आप जानते हैं वो पीडीएफ कितना का है, वो मुश्किल से दोस्तों आपको सात पन्ना का है, सात पेज का। और आप यकीन करिए कि आपके एग्जाम में इस बार भी बिहार का जितना सवाल आया है ना उसमें था, वो बहुत पहले का मेरे पास पीडीएफ है, मैंने बना रखा है। और दोस्तों और उसको आप चाहेंगे ना तो आप एक दिन में समाप्त कर देंगे, रट जाएंगे उसको, काम का ही चीज उसमें खाली डाला हुआ। और इस बार जितना भी बिहार से सवाल है सब उसमें भरा पड़ा है, और आगे भी जो आएगा ना वहीं से आएगा, ये ध्यान रखिएगा। अब देखो दोस्तों करंट अफेयर्स के लिए, देखो मैं बता रहा हूं एक मिनट, करंट अफेयर्स के लिए तो दोस्तों करंट अफेयर्स के लिए आप जो है सबसे पहले डेली करंट अफेयर्स पढ़ना बंद कर दीजिए। पहला पढ़ना, देखो दोस्तों डेली और सब सब्जेक्ट पढ़ो, एग्जाम के समय करंट पढ़ा जाता है। आप मार्केट से एडुटेरिया का किताब लेकर के आइए, ठीक है ना, एडुटेरिया का आप किताब लेकर के आइए, आप स्पीडी भी ले सकते हैं, बढ़िया देता है, ठीक है, वो तो हर महीने महीने आता रहता है। आपको यदि पर डे पढ़ने का आदत है तो आप स्पीडी पढ़ने का आदत डालिए। आप यदि संतुष्ट हो जाएंगे एग्जाम के समय करंट कर सकते हैं कंप्लीट, तो आप एडुटेरिया पढ़िए, एक एक बार एग्जाम के समय रिलीज होता है, बहुत बढ़िया किताब निकालता है, ये जान जाइए।
स्पीडी दोस्तों हर महीना निकलता है, इसीलिए आप चाहें तो हर महीना रेगुलरली आप इसको फॉलो करके और डेली थोड़ा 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 डोज लेकर के इसको पूरा रट के खत्म कर सकते हैं समय पर। तो आप चाहें तो स्पीडी करिए, डेली डेली पढ़ना अच्छा लगता है तो। और मैं तो दोस्तों एग्जाम के समय एडुटेरिया से कंप्लीट कर लेता हूँ, ये भी पैसा नहीं दिया, चिंता मत करिए। तो एडुटेरिया आप चाहें तो दोस्तों मैं इसको इसी को रिकमेंड करूंगा। तो एकदम एग्जाम के समय आप जो है करंट अफेयर्स यहाँ से कंप्लीट करिए और एग्जाम के समय पढ़िए। पर डे आप लोग देखिए लाइव वीडियो देखते रहते हैं गौरव सर का, कुमार गौरव सर बहुत अच्छा पढ़ाते हैं मैं मानता हूँ, लेकिन क्या पर डे करंट अफेयर्स पढ़ने की जरूरत है? क्या पर डे आपको दो दो घंटा इतना डिस्कशन दे मतलब सुनने की जरूरत है? बिल्कुल भी नहीं है। आपको पर डे देखना ही है तो दस को करंट अफेयर्स का लिस्ट देखिए, उनका आता है डेली का न्यूज बुलेटिन आता है, आप वो दस को पढ़ लीजिए ऊपर ऊपर, लेकिन मुझे नहीं लगता कि उसकी भी जरूरत है। क्लियर है? इतना करेंगे तो, तो हो गया आपका। तो यहाँ पे ये रहा। तो दोस्तों एडुटेरिया से करंट अफेयर्स करिए। अब देखो दोस्तों हिंदी के लिए करिएगा, फिर से वही बात है, वही वाला बैच आप चाहें तो दोस्तों ले सकते हैं, वन नाइन नाइन का है एप्लीकेशन, bright publication पे जाके परचेज करेंगे तो उस पर मैं आपको एक हिंदी का पीडीएफ दूंगा। आप यकीन करिए कि दोस्तों ये ऐसा पीडीएफ, आप चाहे एसएससी जीडी का एग्जाम निकालने जाए, चाहे सीआईएसएफ, उसी पीडीएफ का इस्तेमाल मैंने करके और दोस्तों मैंने सीआईएसएफ में ना 90 मार्क्स आउट ऑफ 100 मैंने स्कोर किया है, रॉ मार्क्स, ठीक है ना। और ये मैं इसकी तैयारी नहीं करता हूं, मैं जीके पढ़ता हूं, उसके बावजूद मैंने किया 25 में 25 मैथ, 25 में 25 रीजनिंग सही किया। और दोस्तों हिंदी के बदौलत हिंदी भी मैंने लगभग पूरा सही किया और दोस्तों इसी के बदौलत मैंने यहाँ पे रिजल्ट हासिल किया। तो वो पीडीएफ भी मैं आपको शेयर कर दूंगा, चाहे हिंदी से कितना भी हार्ड आएगा, वहां से बाहर मुहावरा नहीं जाएगा, पर्यायवाची नहीं जाएगा, वहां से बाहर आपका तत्सम तद्भव नहीं जाएगा, कहीं भी नहीं जाएगा, मैं आपको वो पीडीएफ अवेलेबल करा दूंगा। तो आप चाहें तो दोस्तों इसको ये कर सकते हैं। वन नाइन नाइन का बैच है, मुझे लगता है आपको परचेज कर ही लेना चाहिए। डिस्क्रिप्शन में लिंक है एप्लीकेशन का, डाउनलोड करिए और जाकर डाउनलोड कर, ये करिए, तो आपको वो पीडीएफ दोस्तों मैं हिंदी के लिए अवेलेबल करा दूंगा। इंग्लिश के लिए मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा, ठीक ना। तो दोस्तों इंग्लिश आपका सिर्फ देखने को मिल रहा है प्री में ही, वो भी दो गो आ रहा है। डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच, वॉइस पढ़ लीजिए, उसके बाद थोड़ा मोड़ा basic ग्रामर आपका रहेगा तो हो जाएगा काम, बाकी कुछ वर्ड का भी सवाल आ जाता है तो वो सब करने के फिर में मत रहिएगा। इंग्लिश के लिए छोड़ दीजिए, इंग्लिश का मैं अलग से वीडियो बना दूंगा। बाकी दोस्तों कुल मिला के यही सब है। तो दोस्तों प्री में और मेंस में क्या क्या सिलेबस होता है, मैं ये उम्मीद करता हूं कि अच्छे से समझ गए होंगे। यदि नहीं समझ में आया तो कमेंट जरूर करिएगा, मेरा पुराना भी वीडियो पड़ा हुआ है, आप चाहें तो उसको देख सकते हैं। तो दोस्तों तब तक के लिए मैं चलता हूं, जय हिंद, वंदे मातरम। अपने दोस्तों को जरूर शेयर करिए और कृपया करके हो सके तो आप इस बैच को जरूर लीजिए ताकि आपका भी काम हो जाए, कुछ हमारा भी फाइनेंशियल हेल्प हो जाएगा और बाकी कोई ज़रूरी नहीं है। और आप यदि चाहते हैं आपको मेरा प्रॉपर गाइडेंस भी मिले तो आपको बिल्कुल मिल जाएगा। ऐसा नहीं आप उसको लेंगे ना तो आपको एक ग्रुप में जोड़ा जाएगा और ग्रुप में जोड़ा जाएगा तो आपको मैं लगभग हर हफ्ते में दो से तीन दिन जरूर लाइव आता हूँ और रात में, और आपसे पर्सनली इंटरेक्ट करता हूँ टीचमिंट पे, वीडियो कॉल पे। आपको कोई भी दिक्कत होता है आप मेरे से डायरेक्टली पूछ सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ऐसा होता है। तब तक के लिए दोस्तों मैं चलता हूँ, जय हिंद, वंदे मातरम। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए पहली बार आए तो, और वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए। धन्यवाद दोस्तों।